Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए एच डी एफ सी यानी कि एक बहुत बड़ी मछली मैं कहूँगा इसको Stock Market की। ये मान के चलिए मछली नहीं, आप इसको व्हेल कह सकते हो। इस स्टॉक को जब आप देखोगे तो आप कहोगे भाई इतने बड़े बड़े stock, TCS, Infosys, Reliance Industries, HDFC Bank और एचडीएफसी, और ये मान के चलिए ये स्टॉक एचडीएफसी का प्रमोटर कंपनी है। और प्रॉफिट देखिए, अब इस स्टॉक की जब बात आती है तब इसके अकेले के प्रॉफिट नहीं बल्कि इसकी जो बाकी कंपनीज है, HDFC Bank, HDFC AMC, HDFC Life, बहुत सारी जो कंपनीज यहाँ पे इसके अंडर हैं उनका जो प्रॉफिट होता है वो भी, क्योंकि मेन प्रमोटर तो यही है। Portfolio Stock भाई जबरदस्त लार्ज कैप सेगमेंट का Portfolio Stock है एचडीएफसी। जरा देखते हैं इन सारी डिटेल्स को सीधे। सबसे पहले आपको रिजल्ट की तरफ लेके चलूंगा। रिजल्ट आज की डेट में आया था ढाई बजे के आसपास। अब इस रिजल्ट को, ये कंसोलिडेटेड नंबर्स है एचडीएफसी, करोड़ में ये नंबर्स हैं, तो जरा देखते हैं समझते हैं कैसे ये नंबर रहे। तो रेवेन्यू देखिए, सबसे पहले टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस यहाँ पे देख पाओगे आप किस तरीके से पिछले साल और इस साल में डिफरेंस 29,000 करोड़ से 39,000 करोड़, यानी कि 10,000 करोड़ का उछाल। आपको ये तो बहुत ही अच्छी बात है भाई, बहुत ही पॉजिटिव है। जरा देखिए नंबर्स आपको, ये नंबर इंटरेस्ट इनकम भी देखिए ऑलमोस्ट फ्लैट रही, इंटरेस्ट इनकम में कोई ज्यादा बदलाव नहीं, लेकिन कमाई कहाँ से हुई? देखिए जो कमाई हुई है अक्सर आप देखोगे यहाँ पे मेजरली इंश्योरेंस साइड में, ये देखिए प्रीमियम एंड ऑपरेशन, देखिए इंश्योरेंस से यहाँ पे पैसा बना है। दूसरा अगर कमाई देखोगे तो investment in life insurance business, अब आपको ये तो बहुत ही बढ़िया बात है। अभी हम चलेंगे इसके लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस को देखोगे क्योंकि वहीं से कमाई हुई है, ये रेवेन्यू जनरेशन हमने देखा। अब थोड़ा सा और डिटेल में देखते हैं प्रॉफिटेबिलिटी पे कैसा असर रहा। तो टोटल इनकम आपने देखी किस तरीके से उछाल देखने को मिला है। टोटल इनकम में पिछले साल 29,000 करोड़, इस बार 39,000 करोड़। लेकिन प्रॉफिट बिफोर टैक्स अगर मैं देखूं एचडीएफसी का, ये कंसोलिडेटेड नंबर्स की मैं बात कर रहा हूं, 4600 करोड़ से बढ़ के इस बार कितनी है 6800 करोड़, यानी कि सीधे सीधे 2200 करोड़ का जंप यहां पे आप देख पा रहे हो। नंबर काफी अच्छे लग रहे होंगे आपको। अर्निंग पर शेयर पे भी चलेंगे, उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। मैं फिर से रिपीट कर दूं, 2020 और ये 2019, इन दोनों का कंपैरिजन यहाँ पे चल रहा है। प्रॉफिटेबिलिटी की ओर चलते हैं। देखिए प्रॉफिट फॉर द पीरियड, कितना प्रॉफिट यहाँ पे हुआ, टोटल कॉम्प्रिहेंसिव कितनी हुई कंपनी की, ये देखिए जरा situation. Profit total comprehensive income अगर हम देखें यहाँ पे not net profit after tax देख लीजिए आप यहाँ पे 5724, और अगर देखा जाए पिछले साल ये कितनी थी 4196। देखिए जरा, अब आपको ये तो बहुत ही बढ़िया नंबर है। सीधे सीधे राउंड ऑफ करके अगर लगाया जाए हिसाब किताब तो 1500 करोड़ का जंप पिछले साल के कंपैरिजन में आपको देखने को मिल रहा है, और पिछले क्वार्टर में 5000 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था। अर्निंग पर शेयर से आप बाकी हिसाब लगा सकते हो कि अर्निंग पर शेयर किस तरीके से 22 से जंप करके 28 29 के आसपास चला गया है। तो ये नंबर्स आपको काफी अच्छे लग रहे होंगे, लेकिन इन्हीं नंबर्स तक नहीं रखेंगे।
चलेंगे थोड़ा सा और डिटेल आउट करते हैं इस प्रॉफिटेबिलिटी को, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया हमारे पास और भी कंपनीज इसके अंडर आती हैं जिनका ये प्रमोटर है, तो वो, वो बिजनेस कहां से जनरेट हुआ, कहां से रेवेन्यू किस सेगमेंट में ज्यादा जनरेट हुआ, वो जानना जरूरी है। तो जानिए, देखिए इंटरेस्ट इनकम, जैसा मैंने आपको बताया इंटरेस्ट इनकम के बारे में। अब ये देखिए बाकी segment, loan, life insurance, general insurance, asset management. समझ रहे हो आप इसको, कितने लोन दिए, कितना लाइफ इंश्योरेंस, कितना जनरल इंश्योरेंस, ये रेवेन्यू का डिफरेंस देखोगे आप, रेवेन्यू कहां जनरेट हुआ। अगर मैं लोन्स की बात करूं तो पिछले साल 20,000 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट होता हुआ आपको देखने को मिल रहा होगा। ये देखिए इस बार कितना है, ये मात्र 12,000 करोड़ के आसपास का, मतलब रेवेन्यू जनरेशन लोन्स से इस बार कम हुआ है। बात कमाई कहां पे हुई है, असली कमाई जो हुई है लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस से, यानी कि जो पिछले साल के क्वार्टर में आप देखोगे 11,606 करोड़ का था, लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस से इन्होंने कमाया है। देखिए ये कमाई नहीं मैं कहूंगा, ये रेवेन्यू है, देखिए 21,676, यानी कि जो असली फर्क है 10,000 करोड़ का वो है लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस से। याद रखें, इसीलिए HDFC Life जो हम कहते हैं आपको कि इंपॉर्टेंट है। जनरल इंश्योरेंस की अगर बात करें तो वहां पे भी 3,500 करोड़ से 5,200 करोड़, तो मेजर रेवेन्यू जनरेशन सेगमेंट अगर आप ओवरऑल दोनों को देखा जाए तो डिफरेंस क्रिएटर यहां पे लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है। General insurance asset management company की बात करते हैं, यानी कि HDFC AMC यहां पे सामने निकल के आता है, तो ऑलमोस्ट 578 करोड़ से रेवेन्यू 480 करोड़ इसका भी हुआ है। तो ओवरऑल पिक्चर आपने देखी कहां से रेवेन्यू जनरेट हुआ है, HDFC के लाइफ इंश्योरेंस से। तो ये सिचुएशन यहां पे हमने समझने की कोशिश करी। अगर मैं प्रॉफिटेबिलिटी, प्रॉफिट बिफोर टैक्स की अगर बात करूं तो प्रॉफिटेबिलिटी तो लोन से यहाँ पे जनरेट होती हुई दिख रही है। एलआईसी, लाइफ इंश्योरेंस से आप देखिए अच्छी खासी प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पे भी जंप है, जनरल इंश्योरेंस से भी प्रॉफिटेबिलिटी में जंप है, थोड़ा सा एसेट मैनेजमेंट में प्रॉफिटेबिलिटी में डिप आया है, ये देखिए। तो ओवरऑल पिक्चर तो आपने देखी HDFC की, लेकिन HDFC को यही मत देखिए, चार लाख four lakh sixty four thousand crore का market capitalisation, ultimate profit growth, और अगर आप देखो अल्टीमेट सेल्स ग्रोथ, इस स्टॉक को मैं कहता हूं बहुत ही जबरदस्त स्टॉक लार्ज कैप सेगमेंट में। बट यहां पे आप ये मत सोचिए कि आपका पैसा छह महीने साल भर में ऐसा डबल हो जाएगा, लेकिन आपको एक कंसिस्टेंट रिटर्न ये कंपनी देती है। आप देखिए जरा प्रॉफिटेबिलिटी देखिए किस तरीके से ग्रो किया है, रेवेन्यू देखिए, एक ब्रांड नेम है Stock Market में, Stock Market के अपने बिजनेस सेगमेंट में भी एक ब्रांड नेम है। और जैसे मैं आपको कह रहा था कि आप यहाँ पे ये एक्सपेक्ट मत कीजिए कि आपका पैसा तुरंत डबल हो जाएगा, क्योंकि ये लार्ज कैप के स्टॉक्स है, वॉलेटिलिटी कम होती है, धीरे धीरे आराम से अपना चलते हैं, लेकिन कंसिस्टेंट रिटर्न देते हैं। कंसिस्टेंसी की अगर डेफिनेशन आपने देखनी है तो पिछले दस साल में सिक्सटीन परसेंट के हिसाब से सीएजीआर मेंटेन कर रखा है, पिछले पांच साल में सत्रह परसेंट के हिसाब से मेंटेन कर रखा है, पिछले एक साल में फोर्टीन परसेंट। अगर पिछले दस साल का प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो बीस बाईस परसेंट हमेशा रहता है ये प्रॉफिट ग्रोथ, तो अल्टीमेट ग्रोथ है या नहीं है। लेकिन अब जब बात आती है खरीदारी की, स्टॉक को खरीदना कब है, बेचना कब है, तो उसके लिए मैं आपको हमेशा एक ही चीज़ कहता हूँ भाई, आपका सबसे इंपॉर्टेंट जो मददगार मददगार चीज़ है वो है टेक्निकल एनालिसिस। टेक्निकल एनालिसिस को कभी कम मत आंके, ये आपके लिए बहुत बड़ा हथियार होता है। इस स्टॉक को अगर आप देखोगे तो 2009 के आसपास बड़ी गिरावट आई थी, ये देखिए उसी तरीके से गिरावट अभी आई, बट गिरावट आने के बाद जब ये इन लेवल्स पे इन लेवल्स पे कंसोलिडेट कर रहा था कई महीने, बहुत लेट यहाँ पे चीज़ें स्टार्ट हुई, आपके लिए वीडियोज क्रिएट किए गए थे इन लेवल पे जब ये ब्रेकआउट की सिचुएशन आई थी और उसके बाद बड़ी रैली। हमेशा मैं आपको एक बात कहता हूँ, मार्केट में जब डिप आता है ना, उस डिप के बाद थोड़ा सा बेस फॉर्मेशन होने दीजिए, पॉजिटिविटी आने दीजिए छोटे टाइम फ्रेम में, तब आपको मौका मिलेगा। ये नहीं कि गिर रहा है तो गिरते हुए गिरते हुए स्टॉक में कभी आपको जब भी मार्केट में गिर रहा होता है ना चीजें, तो थोड़ा सा दूरी बनाए रखिए। जब वापसी होती है तो उस वापसी को समझना इंपॉर्टेंट है, तब खरीदना आपके लिए सबसे बेहतरीन रहता है, चाहे वो कोई भी छोटा स्टॉक हो या बड़ा स्टॉक। अब जरा इसको देखिए, क्योंकि हम तो भाई आपको ट्रैक करके बताते रहते हैं कब आपकी चीज़ें पॉजिटिव हो रही है। और HDFC AMC जो है के स्टॉक को हमारा जो लेवल था वो ये रेंज थी, देखिए ये रेंज, ये ब्रेकआउट रेंज, इस ब्रेकआउट रेंज को अगर तसल्ली से देखोगे 1500 का लेवल आपका डबल बॉटम यहाँ पे बनता हुआ दिखा। डबल बॉटम के साथ साथ अगर आप देखोगे तो आपका मोमेंटम भी बनने लग गया था। और फिर से ये देखिए इस लेवल को पार करने के लिए इसको तीन तीन बार मेहनत करनी पड़ी, फाइनली ये पार हुआ इस लेवल पे। एक ही नहीं, किसी ब्रेकआउट के लिए मैंने आपको बार बार कहा है कि जब बढ़िया ब्रेकआउट होता है ना तो वो आपको पुल बैक भी देगा। अच्छा ब्रेकआउट, बेहतरीन ब्रेकआउट आपको पुल बैक देगा, फिर से मौका देगा एंट्री का। और आप ये देख सकते हो फिर से मौके आपको एंट्री के जरूर मिले हैं, इनको कहते हैं पुल बैक। पुल बैक की परिभाषा हमने आपको बताई है। और ये देखिए फिर से तेजी, फिर करेक्शन, फिर से तेजी, फिर करेक्शन, और ये फिर तेजी आ गई। अब बहुत सारे लोग कह रहे होंगे यार ये तो मेन लेवल इन्होंने यहाँ पे ब्रेकआउट करके पुल बैक दिया है, क्या ये और ऊपर जाने की कोशिश करेगा? जैसा कि मैं आपको बार बार एक ही चीज कहता हूं, मूविंग एवरेजेस से जब भी दूरी बन जाती है ना स्टॉक की, तो इसका मतलब स्टॉक आपका काफी ओवर वैल्यूड हो रहा है, उसको उसके पास आना ही पड़ेगा। आप देख सकते हो यहाँ पे किस तरीके से मूविंग एवरेजेस की दूरी बनी थी, इनडिसीजन की कैंडल बनी, करेक्शन आई और फिर से 20 EMA के पास आके सपोर्ट लिया और वापसी हुई, बुलिश क्रॉस सपोर्ट वापसी। अब वापसी में भी आज की डेट, अब आज की डेट को देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं क्या ये रैली कंटिन्यू रहेगी बहुत तेजी से। बट मैं आपको एक बात कहूंगा, जिस तरीके से यहां से मतलब ऑलमोस्ट 2400 से 2800 तक ये स्टॉक गया है और इनडिसीजन की कैंडल भी बनते हुए दिख रही है, तो मुझे लगता है कि इस तरीके से ब्रेकआउट को पार करना और फिर वो उसका सस्टेन होना काफ़ी टफ होता है। हाँ, अगर ये यहाँ पे करेक्ट होके इस तरीके से सिचुएशन दे, वापस करेक्शन फिर वापस जंप, तो आपके लिए एक पॉजिटिव बात रहेगी और आपको मौका मिलेगा। मतलब आरएसआई पे सिचुएशन थोड़ा सा डाउन आएगा, फिर पॉजिटिव, फिर अगली करेक्शन, फिर पॉजिटिव, इस तरीके से जाए तो बढ़िया है। और क्योंकि कोई छोटा स्टॉक तो है नहीं कि भाई भागते रहे भागते रहे, बहुत बड़ा स्टॉक है, बहुत ज़्यादा पैसा यहाँ पे चाहिए इसको भगाने के लिए, तो कहीं ना कहीं और वो ज़्यादा पैसा तभी आएगा जब ये रीजनेबल प्राइसिंग पे यहाँ पे मिलेगा। तो अब ये करेक्शन और मार्केट पिछले दो दिनों से भाग रही है, काफ़ी तेज भाग रही है, तो कहीं ना कहीं आपको आने वाले कुछ दिनों में थोड़ा बहुत उसका प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं कि मार्केट एकदम नीचे गिर जाएगी, देखिए मार्केट में करेक्शंस आती है, उन करेक्शन का रेजोल्यूशन आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है, तो एकदम से नहीं, बट हाँ प्रॉफिट बुकिंग चलती है। तो अभी तक जैसे मार्केट भाग रही थी, हम बार बार आपको कहते थे कि भाई प्रॉफिट बुकिंग ड्यू है, और ये प्रॉफिट बुकिंग कई दिन तक हमारे ऑलमोस्ट दो तीन हफ्ते ये प्रॉफिट बुकिंग चली और उसके बाद बजट की वजह से ये मार्केट इस लेवल तक चली गई। हाँ बजट नो डाउट उसने मार्केट ने बहुत बढ़िया रेस्पॉन्स बजट को दिया है। अब फिर से प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिल सकती है कुछ दिनों में और फिर आपको अपॉर्चुनिटी फिर से आपके सामने आएंगी। फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। And thank you, thank you for watching the video.